InScape प्रियोग करके Designer CD Label पर Spoken Tutorial में आपका स्वागत है, इस Tutorial में हम नेमने करना सीखेंगे, एक CD Label, Template, बनाना, एक CD Label, डिजाइन करना, फाइल को PNG में सेप करना, इस Tutorial को रिकॉर्ड करने के लिए मैं उप्योग कर रही हूँ, Ubuntu Linux 12.04 Operating System, InScape version 0.48.4, अब InScape खोजते हैं, File पर जाएं, और फिर Document Properties पर क्लिक करें, Width और Height Parameters को 425 करें, Dialog Box बंद करें, Rectangle Tool प्रियोग करके एक Work बनाएं, इसे लाल रंग दें, Selector Tool पर क्लिक करें, Tool Controls बार पर Width और Height Parameters को 425 करें, आगे, Ellipse Tool प्रियोग करके एक वृत बनाएं, एक बार फिर, Selector Tool पर क्लिक करें, Tool Controls बार पर Width और Height Parameters को 425 करें, वृत और Work दोनों को चुनें, Object menu पर जाएं, Align and Distribute पर क्लिक करें, Relative to विकल्प को पेज पर सेट करें, Objects को केंदर में Align करें, Path menu पर जाएं, Difference चुनें, अब एक अन्य वृत बनाते हैं, एक बार फिर, Selector Tool पर क्लिक करें, Height और Width परामिटर को 85 करें, Align and Distribute विकल्प प्रयोग करके इसे Page के केंदर में Align करें, दोनों आकरतियों को चुनें, चुकि यह Template है, हम रंग को वाइट से बदलेंगे, इसलिए अब यह दिकाई नहीं भी दे सकता, Layer menu पर जाएं और Layers पर क्लिक करें, मौजूदा Layer का नाम बदल कर CD Template करें, Layer में गलती से Elements की गतिविदी से बचने के लिए Layer को Lock करें, आब एक अन्य Layer बनाते हैं और इसे CD Design नाम देते हैं, इसे CD Template Layer के नीचे रखें, अब हमारा CD Template तयार है, बविशे में हम विविद CDs बनाने के लिए इसे उप्योग कर सकते हैं, आब अपनी SVG फाइल को Save करते हैं, फाइल पर जाएं और Save As पर क्लिक करें, मैं इसे Desktop पर Save करूंगी, मैं File Name में टाइप करूंगी, CD Template और Save पर क्लिक करूंगी, अब हम CD Design Layer पर कारे करेंगे, आब Background डिजाइन करते हैं, इसके लिए Rectangle Tool प्रियोग करके एक Work बनाएं, चुकि रंग सफेद है इसलिए यह नहीं विदिख सकता, रंग को हलके नीले में बदलें, Selector Tool पर क्लिक करें, फिर Width और Height Parameters को 425 करें, इसे केंदर में Align करें, अब हम Boundaries के अंदर Background रंग को देख सकते हैं, अब हम एक Graphic उधारन डिजाइन करते हैं, Gradient Green बनाएं, बेजिय टूल चुनते हैं और वक्रिये चित्र बनाते हैं, आगे Spoken Tutorial लोगो इंपोर्ट करते हैं, लोगो Code Files लिंक में दिया गया है, फाइल पर जाएं और Import पर क्लिक करें, लोगो को Resize करें और इसे चित्र के उपर की तरफ रखें, लोगो के दाइं तरफ, Spoken Tutorial टाइप करें, Font Size 20 करें, अगली लाइन में टाइप करें, Partner With Us, Help Bridge the Digital Device, Font Size 8 करें, मैं CD Label के नीचे Contact का विवरण टाइप करूँगी, अब मैं LibreOffice Rider पाइल से Contact के विवरणों को कॉपी करती हूँ, जो मैंने पहले से किया था, अब इसे निचले छेत्र में पेस्ट करते हैं, Contact Us को बोल्ड करते हैं और इसे केंदर में अलाइं करते हैं, टेक्स के रंग को नीला करें, आगे हम CD Label के दाइं तरफ कुछ इमेजेस को जोडेंगे, मैंने पहले ही इमेज का कोलाज बनाया है और इसे Documents फोल्डर में सेव किया है, वही इमेज आपके Code Files लिंक में दी गई है, क्रपया उस फोल्डर को जाचें जहां आपने इसे सेव किया, आप फाइल पर क्लेक करें, फिर Import पर और अंतर तहा इमेज वन चुने, आप यहां इमेज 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 हो गई है, इमेज को Resize करते हैं, मैं इसे CD Label के दाइं तरब इस्थित करूँगी, अब File और Save As पर क्लिक करके हम SVG फाइल को सेव करते हैं, मैं File Name में टाइप करूँगी, S, T, CD Label और Save पर क्लिक करूँगी, अब हमारा CD Label तयार है, अब हम सीखते हैं कि File को PNG Format में कैसे Export करते हैं, फाइल पर जाएं और Export, Bitmap पर क्लिक करें, एक नया Dialog Box दिखेगा, Export Area में Page, Tab पर क्लिक करें, Bitmap Size में DPI को 300 करें, फिर Browse बटन पर क्लिक करें, मैं फाइल को सेव करने के लिए Location में Desktop चुनूँगी, और मैं File Name में Type करूँगी, S, T, CD, Label और Save पर क्लिक करूँगी, अंतधा Export बटन पर क्लिक करूँगी, अब Desktop पर जाते हैं और अपनी File जांचते हैं, हमारा CD Label इस तरह दिखता है, इसे सारांचत करते हैं, इस टूटोरियल में हमने सीखा, CD Label टेंपलेट बनाना, CD Label डिजाइन करना, फाइल को PNG फॉर्मेट में Save करना, यहां आपके लिए एक नियतकार है, InScape के लिए CD Label बनाएं, आपका पूर्ण नियतकार है इस प्रगाद दिखना चाहिए, निमने लिंक पर उपलेट वीडियो स्पोकन टूटोरियल प्रोजेक्ट को सारांचत करता है, क्रपया इसे देखें, स्पोकन टूटोरियल प्रोजेक्ट टीम का रिशालाएं चलाती है, और ओनलाइन टेस्ट पास करने वालों को फ्रमाण पत्र देती है, अधिक जानकारी के लिए क्रपया हमें लिखें, स्पोकन टूटोरियल प्रोजेक्ट बारत सरकार के MHRD के NME ICT द्वारा समर्थे थे, इस मिशन पर अधिक जानकारी इस लिंक पर उपलब्द है, हम इस टूटोरियल के अंत में आ गए हैं, IIT बॉम्बे से में शुती आ रहा है, आपसे विजा लेती हूं, हमसे जुड़ने के लिए धन्यवाद,